Naisubah के YouTube channel को विजिट करने का शुक्रिया। मज़ीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा YouTube channel या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naisubah.org naisubah.org।
अस्सलामुअलैकुम। Naisubah के इंडिपेंडेंट लिविंग प्रोग्राम के ऑडियो लर्निंग ट्यूटोरियल्स में खुश आमदीद। मैं हूं Sana Nazeer. आज हम आपके साथ शेयर करेंगे Shami Kabab बनाने की रेसिपी। Shami Kabab बनाने के लिए जो अज्जा हमें दरकार हैं वो हैं गाय का गोश्त आधा किलो, चने की दाल आधा पाव, नमक हस्ब ज़ायका, साबुत लाल मिर्च आधा पाव, साबुत धनिया 2 टेबलस्पून, पिसा गरम मसाला 1 टेबलस्पून, छिला हुआ लहसुन 10 से 12 जवे, प्याज बारीक कटी हुई 2 अदद, 2 अंडे और ऑयल हस्ब ज़रूरत। तरकीब: सबसे पहले एक धुली हुई देगची लें, फिर इसमें धुला हुआ गोश्त और धुली हुई चने की दाल इसमें डाल दें। अब इसमें इतना पानी डाल दें कि पतीली के अंदर आधा गोश्त और आधा पानी और आधी पतीली ऊपर से खाली हो। इसके बाद इसमें साबुत धनिया, साबुत लाल मिर्च, लहसुन के छिले हुए जवे और बारीक कटी हुई प्याज डाल दें। अब आप इसमें हस्ब ज़ायका नमक डालें और पूरे मिक्सचर को पकने दें। जब इसमें एक उबाल आ जाए तो आंच को दरमियाना कर दें और पतीली पर ढकना ढककर इसको पकने छोड़ दें, यहाँ तक कि गोश्त और दाल अच्छी तरह गल जाएं और इसका पानी खुश्क हो जाए। अब इस मिक्सचर को सिलबट्टे या चॉपर की मदद से पीस लें। अब इस पिसे हुए मिक्सचर को अलहदा बाउल में डाल लें। अंडे और पिसा गरम मसाला इसमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। अब आप इसका नमक टेस्ट कर सकते हैं, अगर कम है तो बढ़ा सकते हैं। इस मिक्सचर की छोटी, दरमियानी या बड़े साइज़ की टिक्कियाँ बना लें। अब आप एक प्लेट ले लें जिसके ऊपर आप टिश्यू पेपर बिछा लें। अब आप एक तवा या फ्राइंग पैन ले लें और इसे चूल्हे पर रख दें। जब तवा या फ्राइंग पैन गर्म हो जाए तो इसके ऊपर थोड़ा सा तेल डाल दें। फिर एक एक टिक्किया फ्राई कर लें और इसे टिश्यू पेपर बिछी हुई प्लेट पर निकाल लें। गर्मा गर्म Kabab चटनी और चपाती के साथ तनावुल फरमाएं। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
ये मालूमाती मवाद Naisubah की जानिब से पेश किया गया। अपनी आरा के इजहार के लिए कमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिए गए राब्ते के ज़राए इस्तेमाल कीजिए।